तो आज हम लोग परहेंगे 1.2 एकसरसाइज जो नमर सिस्टम का ही है दूसरा चैप्टर है फर्स चैप्टर हम लोग देख लिए थे 1.1 अब इसमें हम लोग बात करेंगे पूरप्रस नावाली 1.2 का 1.2 में क्या है पहला नौर क्वेस्टन क्या है तो कहता है नीचे दिये ग संख्या हो सकता है कि नहीं हो सकता है तो वहां भी कारण वता है तो परतेख परिमें संख्या एक वास्तविक संख्या होता है तो होता है नमर सिस्टम में हम लोग बता है थे परिमें संख्या और और परिमें संख्या यानि परिमें संख्या और और परिमें संख्या जो होता है दोनों को मिलाने से क्या आता है वास्तविक संख्या ही आता है यानि हम लोग बात किये थे परिमे परिमे संख्या परिमे संख्या पलस और परिमे संख्या लिखावाए परतेक परिमे संख्या एक वास्तविक संख्या हो सकता है परतेक और परिमें संख्या यानि जो है पर्तेक और परिमें संख्या तो यह होता है परिमें संख्या परिमें संख्या परिमें संख्या परिमें संख्या यह दोनों को जो मिलाएंगे तो यह वी क्या आएगा वास्ताविक संख्या ही आएगा काल्पिक संख्या तो नहीं आएगा तो यह क्या आएगा वास्तविक संख्या ही आता है वास्तविक संख्या इस दोनों को मिलाने से क्या कहता है यह वास्तविक संख्या भी है अकेला अपरिमे को भी कहेंगे वास्तविक है अकेला अपरिमे को भी कहेंगे वास्तविक संख्या है इसलिए क्या कहता है परत्यक लाने से क्या आता है वास्तविक संख्या ही आता है तो यह अकेला भी रहेगा तो पर भी यह मतलब दोनों में से कुए एक रहेगा तो यह क्या कह लएगा वास्तविक संख्या के आता है का का रहूँ कारन की यहす तो नहीं क्यों तो रूट M के रूप का नहीं होता है। जैसे बात करेंगे हम रूट 2 का तो यह रूट 2 का जो भाइलू आता है। यह हमेशा यह रूट M के रूप का होता है। तो यह हमेशा नहीं कह सकता है कि रूट M के रूप का होगा। जैसे हम ले लेते हैं रूट 9। रूट 9 जो आएगा तो यह कितना आ जाएगा। तीन आ जाएगा। यह रूट से बाहर आ जाएगा। तीन आ गया रूप नाइन का तो यह क्या आ जाएगा यह सब असत्य आ जाएगा यह असत्य है उसके बाद बात करते हैं हम कि परतेक वास्तविक संख्या एक और परिमें संख्या होता है तो नहीं क्यों जैसे परिमें संख्या का बात करेंगे तो परिमें संख्या जैसे होता ह सदाधसाइब और यह परिमेसंख्या यह परिमेसंख्या यह दिखाइब है यानि संक्या जो है यानि पर त्याओरी को युजए यहाँ फिर еся यह है इसको लेता है भाग देता है तीन से दो मेँ तो यह आजाएगा गया दो दसम लग तीन छहके 18 परीar तो यह क्या एली यह 28 यह इसको कह सकते हैं यह अपरी में है लेकिन यह क्या है परी में संख्या अपरी में नहीं हो सकता है तो इसको भी क्या कहेंगे हम असत्त कहेंगे यानि जो आता ही रहेगा तू तो यह तो आ जाएगा अपर ही है यह नहीं करता है तो इसको नहीं कह सकता है परतेक बट्टा वाला मान जो है हमेसा अनंत वाला नहीं आता है जैसे देखो यह यह तुम्हारा कट गया और यह है यह आता ही रहेगा यह अपरी में है लेकिन यह अपरी में नहीं है तो क्या लिखाए कि परतेक वास्ताविक संख्या अपरी में होगा तो नहीं होगा यह इसको हम कह सकते हैं लेकिन इसको नहीं कह सकते हैं तो यह भी क्या आजाएगा असत्त के अंतरगत आ जाएगा ठीक तो यह तुम्हारा इसके बाद हम बात करते हैं दूसरा नमर क्वेश्चन पर दूसरा क्या लिखा हुआ है दूसरा क्वेश्चन परते हैं क्या लिखा है क्या सवी धनात्मक पुर्णांका बर्णूल अपरी में होता है तो यह भी नहीं है यदि नहीं तो एक ऐसी संख्या का बर्णूल लिका लें निकालकर उदारंग दीजिए जो परी में संख्या है कहता है क्या सवी धनात्मक पुर्णांका बर्णूल अपरी में ही होता है ऐसा बात नहीं है कैसे है तो जैसे हम लेते हैं, एक्जेंपल के तर पर ले लिए हम चार ads for का यदि हम वर्गमून लिका ले गें तो कितना आजाता है दो आजाता है तो यह दो क्या है do परिमे संख्या है क्यों क्यों कि ये PYQ के रूप में आ जाता है तो क्या लिखा है सभी धनात्मक पुर्णां का बर्गमूल अपरिमे फता है यदी नहीं तो एक ऐसी संख्या का बर्गमूल लिकालकर उदाहरं दीजिए जो परिमे संख्या है एक संख्या ले लिए हम चार उसका जो बर्गमूल लिकाले तो कितना आगया दो जो कि क्या है परिमे संख्या है एक और लेते हैं जैसे लेते हम पचीस इसका यदि हम बर्गमूल लिकालेंगे तो कितना आता है पांच आता इसको लिख सकते हैं पी बाइ क्यों के रुप में यह वा एक संख्या जिसका बर्गमुल निकालने से क्या आ यह आ जाता है परिमे संख्या यह क्या आ जाएगा लिखना है कि नहीं और उदाहरं यहां लिखावाई क्या सभी धनात्मक पुर्णा का बर्गमुल अपरिमे होता है यदि नहीं तो एक उदाहरं दे कर बर्गमुल का उदाहरं दीजिए और यह परिमे संख्या तो यही उदाहरं हुआ फिर्गमुल का लगा, ठेक यही कहता है तो एक एसी संख्या के बर्गमुल का उदाहरं दीजिए जो एक परिमे संख्या है एक संख्या लिए चार जिसका बर्गमुल लिकाल गया दो, यह परिमे संख्या है क्योंकि PY czu key के रूप में आ जाता है तो इसका यही उदाहरन हुआ और यही कारण भी कह सकते हैं कि परतेख यह संख्या का जो बर्गमुन लिका लेंगे तो यह अपरी में संख्या नहीं होगा लिखावाए परतेख धनात्मक पुर्मा रिनात्मक वाला बात नहीं है इसलिए हम यहाँ पर क्या लिए पलस वाला ही भैलू लिये थी, इसका जब बर्गमुन लिका ले तो क्या आया ये, परिमेश संख्या ही आया, इसको कहता था एक उदाहरन देख करके बताने के लिए जो परिमेहद ये उदाहरन इसका हो गया उसके बात करेंगे इसके बात तुमारा क्वेस्टन कि दिखाए कि संख्या रेखा पर रूट भाइब कृस पररकार निरूपित करेंगे तो हम किस परकार संख्या रेखा पर दर्स जाते हो बद आटेया है सबसे पहले लेंगे तोह है यहOoh यह एक लिए संख्गा रहत दो ज्बहूंत दो सबसे पहले ले लिए हम यह कितना यह ले लिए क्या करते हैं पैंसील और परकार से के यूज करके बनाना है जैसे जैसे हम यहां बता देते हैं वह इसे करके देखेगा यहां पर परकार से बनाना थोड़ा संभाव नहीं है एक्जेक्ट हम बताते हैं इसको कई से करना है बताते हैं तो रूट थाइव लेना है करना क्या है यहां से जो distance लेंगे हम यहां से यहां का distance कितना है दो है अब इसके उपर हम ले लेते हैं एक यह ले लिए इसके उपर ले लिए हम एक ले लिए और यदि हम इसको इसके साथ मिलाते हैं यह मिलाएं थोड़ा इसको सीधा सा मिलाना है ये मिलाएं अब ये तुम्हारा इस पर ये तो लंब हो गया ठीक है अब इसका नाम देज़ता है जीरो ये हो गया A और ये हो गया B तो ये एक परकार का तिरहोज है और कैसा तिरहोज है तो ये समकोन तिरहोज है समकोन तिरहोज है लिख लेते यहाँ पर तिरहोज O A B एक समकोन तिरहोज है समकोन तिरहोज है ये क्या है समकोन तिरहोज है जिसमें O से B कितना लिए हम लोग O से B जो लिए है ये हो गया दो और ये A से B कितना है जो है ये होता है वोन अब इसमें हम लोग समकोन तिरह Sung में तो ये 90 के सामने वाला को जो कहा जाता है ये और ये क्या है यह पहुंच गया लम्ब ये इसके परपेंडिकूलर खरा यह कंड यह हो गया कर्ण यह हो गया कड़्ण अर सम संकॉन्तिर हुज में हम लोगों को पता है कि यह कर्ण का स्कॉर होता है लम्प का स्कॉयर का स्कॉयर पालस में अधार का स्कॉयर하기 कि ये होता है अब इसमें लेते अध्हार कितना तो लेंगे ये तुम्हारा हमको निकालनाय यदे ह कॉला इसे कशी मेंी एन्य हमको यह और की क्या क्या है करन का जो स्कॉयर होता है किसके बरावर स्कॉयर पलस अधार स्कॉयर के बरावर होता है तो लंब स्कॉयर क्या है इसका लंब स्कॉयर है इसका करन हो गया उसे इसका जो स्कॉयर होगा लंब Sq。 कितना यानि एसे वी स्कॉार्ड के लिया हम कवी यह से मिक्यूंज करेंगे तो यह क्या होता है क्या है स्कॉार इसको को साइट का स्कारज एंस नहां है अब यह तुम्हारा कितना होगा तो एसे भी कितना है वन तो यह हो Guru और्न कितना निकल गया पांच यह जो करना आया है ओ से ओ से यह कितना आ गया रूट पांच यानि यह जो निकला मेरा यह कितना निकल गया रूट अंडर पांच निकल गया अब इसके बाद क्या करना है हमको यह लेंगे यह हो गया मेरा परकार का नोग यह हो गया पैंसिल इसको यहां रहके और यह पर पहर के और इसको ऐसे मिलाएंगे ढॉ tidak लाएंगे यह से मिलता है यह हम पर मिला यह ही क्या कह लाएगा रूट अंडर फैब इसको हम लोग अशistä ही निरूपित करेंगे ठीक है तो यह था तुम्हारा 1.2 इसके बाद हम लोग देखेंगे 1.3 नमर सिस्टम में तुम्हारा यह 1.2 दो लेशन हम लोग कम्प्लिट के 1.1 और 1.2 तो इसके बाद हम लोग देखेंगे 1.3 तब तक के लिए इतना ही